हेलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका चैनल शेयर बजारवित आयूश और इस वीडियो में बात करेंगे 18 जुलाई यानिया आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में उतकर स्मॉल फ्रेंज बैंग निट्विप टेक्निलोजी स्काका इंडस्ट्री ड्रोन करते हैं सबसे तो नेट्विप टेक्निलोजी सो नेटविप टेक्निलोजी इसकंड और सेकंड डे भी कुछ घंटों में आज खतम हो जाएगा वह दोस्तों यह यह दो दिन आज कंप्लीट करने वाला है और कल इसका आखरी दिन रहने वाला है तो आपके सिप एक दिन बच पैसा लगाने के लिए 500 रुपय प्रती शेयर का प्राइज में कंपनी ने अनौंस किया है 30 शेयर आपको मिलने वाले एक लॉट के अंदर कुल मिलाकर 631 करोड का इश्यू है जिसमें से फ्रेश इश्यू 206 करोड गा और बाकी का offer for sale आपको देखने को मिल जाएगा अगर प्यों है यह दोनों एक्षेंज पर लिस्ट होगा में बोड़ आइप यो हमेशा दोनों एक्षेंज पर लिस्ट होता है लेकिन अभी तक कितना पैसा निकल कर आया है यह दोस्तों समझ जाते हैं तो इस्चू को बहुत अच्छा response मिल रहा है इसमें कोई डाउट नहीं है क QIB ने कुल मिला कि अभी तक 2.51 इस इशू को भर दिया है 315.91 करूर अब यह बाद ध्यान रखिए QIB का पैसा कल आएगा पूरा पैसा कल आएगा और अच्छा खासा पैसा निकल कर आएगा ये भी आपको मैं कहा सकता हूँ अगला आता है एचनाइस एचनाइस ने कुल मिलाके 12.99 ताइम दोस्तों इस इशू को भर दिया है यानि 1227 करूर अब इसमें से जो बिग एचनाइस उनके दोरह 11.80 ताइम और स्मॉल एचनाइस के दोरह 15.36 ताइम इस तरीके से भरा गया है और टोटल मिलाके 12.99 अफिर हम 13 कह सकते हैं कि एचनाइस के द्वारा इस कैटेगरी को बर दिया गया है कल आप मान के चलिए जो सबसे जादा भरी होई कैटेगरी होगी वह क्योगी तेन एचनाइस की होगी most likely यही कल डेटा होने वाला है और यहां पर मुझे तो लगता है कि कम से कम इसके अंदर क्यों लगा हुआ है और कल अलॉट्मेंट उतकर स्मॉल फ्रैंस बैंक का लेकिन अलॉट्मेंट होता है तो ऐसा नहीं कि सुबह सुबह पैसा आजाएगा शाम तक पैसा आएगा तो यह है कि देखना कि क्यों बीस कितना लगाते हैं तो कल कर दे काफी इंट्रेस्टिंग रहेगा रीटेल के बात करते हैं तो रीटेल ने करीवन 7.38 टाइम इस इस इसु को भर दिया है 7.38 टाइम यानि करेवन 1628 करोड आप सब सोच रहोंगे कि रीटेल ने काफी कम बरा है यह बात ध्यान रखिए रीटेल का जो आप्लिकेशन है या फिर रीटेल को जो आई प्यों में तो इसमें रीटेल के लगने के जादा चांसे आपको देखने को मिलते हैं क्योंकि रीटेल का पूशन तो यह कि अगर आप डिफरेंट डिफरेंट पैन कार्ट से आप अप्लिकेशन लगाएंगे तो डिफिनिटली आपके चांसे क्रिएट हो सकते हैं अलॉट्मेंट आने तो यह इशू साथ गुना अल्रेडी भर चुका है कल बरातार 2.38 टाइम और अभी 7.21 टाइम तक भर चुका है मेजर लिए बंद होते होते मुझे लगता है कि करीब 8-9 गुना के बीच में भरा जा सकता है आज आज के अंदर बात करेंगे सब्सक्रिप्शन निकल कर इसका दोस्तो अगला आईपी आता है असरफी हॉस्पिटल एक ऐसे में इस्यू है जो आज इसका भी सेकिंड ही है और ये भी कल बंद हो जाएगा 52 रूपीज का प्राइस बेंड है 2000 मिलने वाले कुल मिलाकर एक लॉट के अंदर 26.94 करोड का ये दोस्तों पूरा का पूरा इशू है पूरा का पूरा फिरेश इशू है और इसके जो लिस्टिंग है वो सिर्फ BSC पर होगी अगर करें सब्सक्रिप्शन के बारे में चर्चा करें तो ये इशू भी बहुत अच्छा सब्सक्रिप्शन रिसीव कर रहा है अल्मॉस्ट 3.14 ताइम दोस्तों क्यू आई इसको लेकर भी मार्केट में अच्छा रिस्पॉंज देखने को मिल रहा है तो इससे में जो भी लगाते हैं वह बिल्कुल नजर रख सकते हैं अब दोस्तों बात करते हैं ग्रे मार्केट पर तो ग्रे मार्केट तो काफी बढ़िया चली रही इसमें कोई डाउट है नहीं नेटवेब टेकनलोजी की ग्रे मार्केट अल्मोस 74% पर अभी ट्रेड कर रही है यह अल्मोस्त दोस्ते आपर 74-75% का लिस्टिंग गेन का एस्टिमेट है जो एक्जाक्त है वो 372 रूपीज है ग्रे मार्केट यह पांसु रूपे के प्राइज में पर यह 872 तर लिस्ट ह हो सकता है इस प्रकार की माजार एक्सपेक्टेशन लगा के चल रहा है ग्रे मार्केट बेसिकली अगला आता है दोस्तों असरफी ऑस्पिटल ग्रे मार्केट में बहुत बढ़िया तीजी देखने को लगातार मिल रही है और वह एक्जाक्ली आप विटनेस कर सकते हैं ग्र दोस्तों SME IP उपन होता है तो उस समय ग्रे मार्केट काफी तेज से चलती है और उसके बद फिर नीचाना चलो और देती है लेकिन क्योंकि साट सितर परसन की ग्रे मार्केट है तो ज्यादा कितना नीचा जाएगी यह भी सोचना वाली बात है तो आई थिंक आप बढ़िय भी पाज गुना के असपास यह भर गया है उतकर SMALL FINANCE BANK तो जिर लोगों ने भी उतकर SMALL FINANCE BANK पे लगा है कल आपके लिए बहुत IMPORTANT DAY होने वाला है कल उतकर SMALL FINANCE BANK का ALLOTMENT है तो कल आपको पता चल जागा कि आपको ALLOTMENT लगा है या नहीं लगा है तो कल का दिन बहुत IMPORTANT होने वाला है ग्रेंट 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 मार्केट तो साथ परसेंट की आसपास चल रही है यानि अल्मोस्ट यह पर 25 रुपे के सामने 15 रुपे की ग्रेंट है बट यह बात जरूर बात सोचने वाली है कि किस तरह की लिस्टिंग यह देता है बाजार बहुत तेजी चेक करना है तो बिल्कुल कल का दिन काफी IMPORTANT रहेगा अगला है ड्रोन डेस्टीनेशन तो ड्रोन डेस्टीनेशन जो इशू है उसकी ग्रेंट में लगातार एक गिरावट देखने को मिल रही है तो यह बहुत चौकाने वाल है बिकास ग्रेंट लगातार ड्रोन डेस्ट के नीचे आती जा रही है और जो ट्रेंड है वो अगर मैं आपको दिखाऊं तो अभी करेंटली 38 रुपीज चल रही है 17 तो भी 38 थी उससे पहले 39 थी उससे पहले 39 थी दिन 38 दिन 42 फिर 50 फिर 52 उससे पहले 56 तो आप खुच समाझ सकते हैं कि जो ग्रे मार्किट है ड्रोन ड कितने का लिस्टिंग यहन होगा यह अपनाप में बहुत इंपोर्टन्ट होने वाला है देखने के लिए सेम अर्स ओला टेक्नोलोजीज के साथ भी हुआ है कि ग्रे मार्किट यहां पर भी गिरी है और ग्रे मार्किट अल्मोस्ट नौ साड़ नौ परसंट के आसपस चल रही है तो यह दिखा रहा है कि 172 इसका एस्टिमेट लिस्टिंग प्राइज है देखते हैं अब लिस्टि 24-75% है 20 तरीकों मार्किट में यह लिस्ट होने वाला है और इसकी भी एक अच्छी लिस्टिंग की एकस्पेक्टेशन है यह भी एक SM issue था और अच्छा खास रिस्पॉंस इसने ग्राब किया था था एक अच्छी खासी लिस्टिंग होने वाली है लॉट्मेंट भी सिर्फ गिने चोने लोगों कोई ही मिला है क्योंकि यह सिर्फ नसीब वाले है यहां पर अच्छी लिस्टिंग होनी चीए अब देखते कितने पर यह लिस्ट होता है अगला था एक्सेलरेटिट इंडिया एक्सेलरेटिट इंडिया दुस्तों ग्रे मार्किट ऑल्मोस् 11 रुपे क अच्छे लिस्टिंग होगी तो बाकी आईप्योस भी उसको देखका अच्छा लिस्ट हो सकते हैं बाकी अपकमिंग बहुत सारे इशूस जिसमें से एक आता है खजानची ज्वेलर्स तो यह एक नया आईप्यो है जो ओपन होने वाला है फिर अगला आता है श्रीवरी जल्द ओपर होने वाला है और फिर आता है टाटा टेक्नलोजी जल्द यह भी ओपर होने वाला है पर अभी तक प्राइस बन निकलके नहीं आई है करेंट ग्रे मार्किट 84 रुपीज पे चल रही है तो इस वीडियो में इतना ही था होफिले आपको वीडियो बड़िया अगा होगा थांकियो फ्रेंस वाचिंग दिस वीडियो